नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है COOK WITH RUCHI में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं एक बहुत ही बढ़िया सी chaat जो बहुत अलग है और बहुत ही टेस्टी लगती है। मैंने यहाँ पर जो dhokla होता है उसको इस तरह से क्रश कर लिया है। ये dhokla मैंने घर में ही बनाया था। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा स्पॉन्जी है, कितना सॉफ्ट है, हाथ लगाते ही टूट रहा है। अब इसके ऊपर डाल देंगे दही। नॉर्मल घर में जो फेंटा हुआ दही होता है मैंने वही डाला है, कुछ चीनी वगैरह नहीं डाली क्योंकि dhokla ना खुद ही खट्टा मीठा होता है तो ज़रूरत नहीं पड़ती है, वरना chaat में खट्टा मीठा नमकीन तीखा सब चीज़ों का बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने यहाँ पे उसी बैलेंस को बनाने की कोशिश की है। इसके ऊपर डाल रही हूँ फिर मैं हरी चटनी। हरी चटनी डालने के बाद ना थोड़ा सा फ्लेवर हल्का सा तीखेपन पे आता है क्योंकि मिर्ची और धनिया पुदीना की चटनी है। अब मीठा डालने के लिए डाल रही हूँ मैं सौंठ की चटनी। इसकी रेसिपी मैं पहले भी शेयर कर चुकी हूँ, चाहे आप हरी चटनी की बात करें या फिर इस खट्टी मीठी चटनी की। बहुत easy है, देखिए कितनी जल्दी जल्दी चीज़ रेडी हो गई है। मैंने ऊपर प्याज डाला है क्योंकि मुझे प्याज का क्रंच chaat में बहुत अच्छा लगता है। अगर आप प्याज नहीं खाते हो तो आप यहाँ प्याज को स्किप कर सकते हैं। फिर डाला है मैंने इसके अंदर हरा धनिया क्योंकि फ्रेशनेस हर chaat का जो फ्लेवर है वो चार गुना कर देती है। फिर डाल रही हूँ टमाटर। टमाटर आप जैसा चाहे वैसा डाल सकते हैं, बट मैंने यहाँ कम डाला है क्योंकि जैसे मैंने कहा मुझे क्रंच बहुत पसंद है अनियन का, तो मैंने इसीलिए जो टमाटर है वो कम डाला है। पर यहाँ जो टमाटर डाला है वो मैंने बिना जो बीज होते हैं उसके डाला है। फिर डाला इसमें नमक, फिर डाला मैंने इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा ज़ीरा पाउडर, थोड़ा चाट मसाला, बस यही सब चीज़ें डालेंगे। और अब आप देख सकते हैं ये लुक में कितना अच्छा लग रहा है। थोड़ा सा लुक को और एनहेंस करने के लिए मैं इस पे जो ज़ीरो नंबर का सेव होता है, जिसे नायलॉन सेव कहते हैं, वो डाल सकते हैं अगर आपको मिल जाए तो। अगर नहीं मिले तो आप आलू भुजिया भी डाल सकते हैं। ऊपर मैंने डेकोरेट कर दिया है उसी मिर्ची से जो dhokla के साथ मिलती है, क्योंकि मैंने तो घर में घर बनाई थी तो मैंने वही डाली है। बस अब आप देख सकते हैं ये chaat कितनी अच्छी बन गई है, बहुत यम्मी लगती है। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। रेसिपी पसंद आई तो सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर।